राम राम, जय श्री राम साथियों, मैं हूं सुदेश कुमार और हमारे साथ हैं अजीत मास्टर जी। साथियों, आज हम यहाँ पे प्रोग्राम लेकर आए हैं, एक रोचक तथ्य है, तथ्यों के बारे में कुछ जानकारी जुटाकर लाए हैं और बहुत सारी बातों को हम यहाँ पर आज क्लियर करने वाले हैं। आज का जो हमारा प्रोग्राम है उसमें हम प्रश्न करने वाले हैं, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न क्या है, क्या पत्थर पूजना भक्ति है? इस विषय के ऊपर हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं और हमें उम्मीद है आपको हम अपनी तरफ से सही इन्फॉर्मेशन दे पाएँ, हम यही आशा करते हैं। और हमारे साथ हैं अजीत मास्टर जी।
निर्बल को बल, निर्धन को धन, निर्धारण आधार, बाबा लाल दास जी सतगुरु मिले, मेरो खेवा उतारो पाओ।
बहुत ही बढ़िया अजीत मास्टर जी, बहुत ही बढ़िया।
जय श्री राम।
जय श्री राम साथियों। तो अजीत मास्टर जी, सबसे पहला और इम्पोर्टेंट प्रश्न यही है आपसे कि क्या पत्थर पूजना, क्या पत्थर पूजना भक्ति है? इसके विषय में आप क्या कहना चाहोगे? कुछ लोग, कुछ लोग ये कहते हैं वह पत्थर पूजने से क्या फ़ायदा, कुछ नहीं होता उससे, तो इस विषय के ऊपर आप क्या कहना चाहते हो?
बहुत ही हाँ, बहुत ही अच्छा प्रश्न गुरु जी का कि पत्थर पूजने में भगवान नहीं है, भगवान है श्रद्धा में। अगर भक्ति होगी श्रद्धा से तो पत्थर के गरारे से अगर मैं कंकड़ उठा लेता हूँ और उसे कपड़े में रख रख कर अगर अपनी पूजा गृह में रखता हूँ तो वहाँ भी वो भगवान बन जाता है। और अगर श्रद्धा नहीं है, भक्ति नहीं है, तो मूर्ति में भगवान नहीं है। ये हमारी श्रद्धा पर डिपेंड करता है कि हम कितनी श्रद्धा से भगवान की पूजा करते हैं।
कुछ लोग मास्टर जी ये कहते हैं कि भाई क्या तुम रोज़ रोज़ पूजा करते हो मंदिरों में जाकर या फिर मूर्तियों की पूजा करते हो, इसमें भगवान भगवान कुछ नहीं होता, ये तो पत्थर की मूर्ति है, अगर इसमें शक्ति होती तो ये अपनी रक्षा खुद कर सकती थी। जैसे ही आप दूध चढ़ाते हो किसी भी मूर्ति पर तो कुत्ते, जैसे कुत्ते बिल्ली हैं उसको चाटते रहते हैं, तो वो अपने ऊपर से कुत्तों बिल्लियों को भी मन नहीं हटा सकती है, इनकी मूर्ति होती है। तो कुछ लोगों का ऐसा कहना होता है, तो इस विषय में क्या कहोगे आप?
भगवान कन कन में व्याप्त है, सृष्टि के कन कन में। हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते प्रकट होई मैं जाना। कि भगवान ने परिभाषा दी है प्रेम की। जहाँ प्रेम है, प्रेम से हम भगवान को कहीं भी बुला सकते हैं। और इस सृष्टि के कन कन में ईश्वर व्याप्त है। वो मूर्ति मंगल ग्रह तो आई ना है, है तो इसी सृष्टि की, इसी धरती की, इसी जमीन की, तो उसमें भगवान क्यों नहीं है?
हम्म, हम्म,
खंभ फाड़ के भगवान पैदा हुए। जब प्रहलाद जी बचाए, हिरण्यकशिपु का संहार किया था, नरसिंह रूप धरा था, जब खंभ पाड़ गए, लोहे के गर्म जो खंबा था उस पर भी चींटी चल रही और वो जीवित थी। तो भगवान ईश्वर हर कण कण में व्याप्त है।
ये श्रद्धा की बात है गुरु जी।
तो साथियों, यहीं पे यही बात आती है कि श्रद्धा, अगर आपके अंदर श्रद्धा है तो कण कण में भगवान हैं, पत्थर में भी भगवान आपको मिल जाएंगे। आप गिरारे का, रास्ते का कोई रोड़ा भी उठाकर उसको कपड़े में लपेट कर अगर रख लेते हो और पूरी श्रद्धा के साथ उसकी पूजा अर्चना करते हो तो उसमें से भी भगवान प्रकट हो सकते हैं, अगर आपके अंदर श्रद्धा है तो। तो सारा खेल श्रद्धा का है। हम मंदिर जाते हैं, मूर्तियों की पूजा करते हैं, ये सिर्फ हमारी एक श्रद्धा है, क्योंकि हमें मंदिर में जाने से, मूर्ति के सामने बैठने से हमें ये लगने लगता है कि हमारा, हम भगवान के समक्ष बैठे हैं और भगवान की भक्ति में हमारा मन और ज़्यादा लगने लगता है। तो ये एक टूल्स हैं, ये कह सकते हैं एक तरह से एक सहायक हैं हमें भक्ति मार्ग तक पहुंचाने के, जैसे कि मंदिर हैं, मूर्तियां हैं। कुछ लोग कहते हैं कि भाई मूर्तियों में भगवान नहीं होते, तो वही बात फिर घूम कर आती है कि ये एक श्रद्धा का मैटर है और श्रद्धा भाव अगर आपके अंदर है तो मूर्ति में भी भगवान है, रेत के कण में भी भगवान है और हर जर्रे जर्रे में भगवान आपको मिल जाएंगे। और आपके अंदर अगर श्रद्धा नहीं है तो भगवान आपको जब भी नहीं मिलेंगे, जब आपके स्वयं सामने समक्ष भगवान खड़े होंगे तब भी आप भगवान को नहीं पहचान सकते हो।
ईश्वर अंश
तो यह एक श्रद्धा भाव की बात है। मास्टर जी, अगर आप कहते हो कि भाई मूर्ति में भगवान हो सकते हैं, श्रद्धा की बात है, तो ये कहावत गलत हो जाएगी फिर।
कौन सी?
पत्थर पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, याते तो चाखी भली जिससे पीस खाए संसार। तो फिर ये कहावत गलत हो जाएगी, इसके बारे में क्या कहोगे आप?
मैंने फिर बताया है, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, कि ईश्वर वि-, सृष्टि के कण कण में व्याप्त है, उस मिट्टी में भी है, मूर्त में भी है, पत्थर में भी है, पहाड़ में भी है, और हम लोगों में भी है, आप लोगों में भी है। अब गुरुजी ने ये बात कही कि ये कहावत गलत हो जाएगी कि पत्थर पूजे हरि मिले तो मैं पूजूँ पहाड़, चाहे तो चाखी बड़ी पीस खा संसार। ये उन लोगों के लिए है गुरुजी जो भंडारे कर रहे हैं, घर में माँ भूखी बैठी है, मंदिर जा रहे हैं, हरिद्वार जा रहे हैं, काशी जा रहे हैं, घर के माँ बाप ने सेध रहे हैं, अपनी गरीब पड़ोसी सेध रहे हैं, उसे ठोकर मार रहे हैं पड़ोसी में, उसे गाली गलौज दे रहे हैं, उसके साथ बदतमीजी कर रहे हैं, वैसे भंडारे कर रहे हैं और यमुना और काशी और गोदावरी कहाँ कहाँ जा रहे हैं। ये उनके लिए जी। अगर उनमें श्र-, सेवा भाव नहीं है, श्रद्धा नहीं है, वैसे भंडारे कर रहे हैं, बहुत बड़े बड़े दान दे रहे हैं, लेकिन उसके घर, घर में भाई साहब, उसका जो छोटा भाई है या बड़ा भाई है, उसका भाई गरीबी में समय बिता रहा है और खुद भंडारे कर रहे हैं और वे कर रहे हैं मंदिर और काशी सेवा ले जा रहे हैं।
तो उनके लिए तो पत्थर पूजे हरि मिले, ये कैसे उनके लिए?
ये उनके लिए गुरुजी जो जिनमें श्रद्धा नहीं है, जो घर में, हाँ, उनके लिए तो पत्थर हो या कुछ हो, उन्हें तो कोई मतलब नहीं है उनसे।
अच्छा, उनके लिए तो पत्थर।
तो यही, ये उनके लिए उन जिनमें श्रद्धा भाव नहीं है, सेवा भाव नहीं है, जो ईश्वर को नहीं देख सकते, उनके लिए ये दोहा है कि या तो चाखी भली है कि ज़्यादा कम संसार पीस कर खावे वो कम से कम,
हम्म, तो ये बात वही आती है साथियों कि जिन लोगों के अंदर भाव ही नहीं है वो तो यही समझेंगे कि इससे तो चाकी अच्छी है जिससे संसार पीस कर खा लेता है, यही बात है। तो ये उन लोगों के लिए होता है। असलियत में अगर आपके अंदर भाव है तो आपके भगवान आपको कहीं भी नज़र आ सकते हैं। अगला प्रश्न अजीत मास्टर जी, एक बहुत ही जो कहते हैं एक मार्मिक क्वेश्चन है, कुछ भी कह सकते हो। कुछ लोग कहते हैं कि लड़के मंदिर में लड़कियों को देखने जाते हैं और लड़कियां मंदिर में लड़कों को देखने के लिए जाती हैं। ये बहुत ही अहम प्रश्न है, इसको हम इसलिए लेकर आए हैं क्योंकि हम इसका जवाब देना चाहते हैं। तो अजीत मास्टर जी, आप क्या कहोगे इस विषय के ऊपर?
बुरा देखन में चलिया बुरा न मिलिया कोई, जो दिल खोजा आपना तो मुझसे बुरा न कोई। गुरुजी ये वो लोग प्रश्न करते हैं जो खुद इस गलती पे हैं, जिन्हें दूसरों में गलती दिखती है वो इस क्वेश्चन करते हैं जो हमारी आस्था के प्रति, हमारे भगवान की जो हमारी लगाव है उसके प्रति बाधक बन रही। क्या मंदिर में देखे जाएंगे लड़के लड़की? और हमारे स्थान नहीं है, रेस्टोरेंट है, कॉलेज है, स्कूल है, या फिर गलिया है, गरारा है, और बहुत सारे मकान दुकान हैं। मंदिर में ही हम देखने जाएंगे लड़का लड़की को आपस में, और हमारे स्थान नहीं है। मैंने बताया कि हरि मूरत देखी तिन जैसी, रही मन रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। अगर मैं दूसरे के बारे में ये सोचता हूँ कि चोर है तो वो भी मेरे बारे में ऐसा ही विचार रखेगा। ये हंड्रेड का लाख परसेंट सही है कि जैसा मैं दूसरे के बारे में सोचता हूँ वो सामने वाला भी मेरे बारे में उसी प्रकार क्वेश्चन सोचेगा जैसा मैं उसके बारे में सोच रहा हूँ।
सही बात,
ये खुद गंदे लोग होते हैं, खुद भ्रष्ट लोग होते हैं जो दूसरों में गल, गलती निकालते हैं।
सही बात,
हमारे धर्म के प्रति, हमारी आस्था के प्रति जो ऐसे क्वेश्चन किए जाते हैं, मैं नहीं मानता। और अगर कोई लड़का या लड़की इस भाव से मंदिर में जाते हैं तो ये खुद भोगेंगे।
सही बात है,
जो मैंने फिर बताया कि ईश्वर हर जगह मौजूद है, ये नहीं है कि मंदिर में नहीं है या घर नहीं है, सब जगह ईश्वर है। अगर इस भाव से लड़के लड़की मंदिर जाते हैं तो ये आगे उसका परिणाम मिल जाएगा, हाँ, खुद भुगतेंगे ये।
खुद भुगतेंगे वो। लेकिन साथ ही ज़्यादातर ये प्रश्न इसलिए उठाए जाते हैं जिससे कि धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाई जा सके।
हाँ जा, हाँ, चोर की दाढ़ी में तिनका होता है गुरु जी। ये खुद लोग ऐसे होते हैं जो दूसरे के बारे में गलत सोचते हैं, तो वो मेरे बारे में गलत सोचेंगे तो मैं उनके बारे में गलत सोचूंगा। ये सौ प्रतिशत का लाख प्रतिशत सत्य बात है,
सही बात है, मतलब संसार में चाहे कुछ भी हो जाए उसकी तरफ ध्यान नहीं देना, लेकिन आंख उठानी है तो मंदिरों पर और कुछ विशेष धर्म की तरफ, ये कुछ होता है।
बिल्कुल नहीं देना जी। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी।
अगला प्रश्न ये है अजीत मास्टर जी, असली भक्ति क्या है? आपने कहा कि भाई भक्ति भाव की भूखी होती है, भाव है तो भक्ति है, भाव है तो भगवान है। असली भक्ति आपके मायने में क्या है, बताएं इसके बारे में,
असली भक्ति है गुरुजी संतों की संगति करना, भूखे को भोजन खिलाना, किसी निर्बल को बल देना, निस्सहाय की सहायता करना, गरीबों की सहायता करना, भूखे को अन्न प्यासे को पानी, वैसा तो हम कर रहे हैं भंडारे जी, और भूखे न दे रहे दान भी खाने के लिए।
जल्दी करो।
वैसे हम जल की प्याऊ लगा रहे और प्यासे पानी ना प्याले। तो असली भक्ति वो है कि वास्तव में ही जो अंदर आत्मा से जो की जाती है, किसी विधवा के आंसू पहुंचना, गरीब की सहायता करना।
साथियों, किसी गरीब की सहायता करना, किसी ज़रूरतमंद की सहायता करना, यही भक्ति होती है। और मास्टर जी, अगला प्रश्न मैं ये पूछना चाहता हूँ आपसे कि क्या माला फेरना भक्ति है या नहीं है? क्योंकि ये कहावत है कि माला फेरत जुग भया, फिराना मन का फेर।
कर का मन का डार दे, मन का मन का फेर। बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि माला फेरना भक्ति है नहीं है। गुरुजी, माला फेरना भक्ति है, लेकिन वो अंतर आत्मा से फेरी जाए तब। मैं तो माला फेर रहा हूँ और सोच रहा हूँ कि मास्टर जी का पचास लाख का घाटा करना है, मास्टर जी को वहाँ ऐसे करना है, इसने मेरे साथ ऐसा किया था, हाथ में माला चल रही है लेकिन दूसरे की बुराई चल रही है कि अपना ब-, काम बनता, बाहर में जाए जनता। ये वो बात लोग होते हैं जो खुद माला फेरते हैं, भक्ति का ढोंग करते हैं, दूसरों को दिखावटी भक्ति करते हैं, लेकिन वास्तव में ही भक्त नहीं है। वो बगले होते हैं उसके हंस के भेष में छिपे हुए भेड़िए होते हैं वो। तो मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ कि भक्ति के टाइम पे या पाँच मिनट भक्ति करो, लेकिन करो पूरी श्रद्धा से, पूरी लगन से, पूरे मन से, सच्चे हृदय से, वो भक्ति है।
साथियों, माला फेरना बुरी बात नहीं है, लेकिन बुरी बात वो है कि माला फेरते फेरते आप किसी के बारे में सोच रहे हो कि उसको घाटा होना चाहिए या मतलब और ही कुछ सोच रहे हो। माला फेरते फेरते आप राम का नाम लेते हो और अपने मन में श्री राम जी की मूर्ति को अगर स्थान देते हो तो वो भक्ति है, वहाँ पे कोई गलत नहीं है। लेकिन आप कुछ लोग इस चीज़ को अलग मायनों में ले जाते हैं, लोगों को दिखावा दिखाते हैं कि भाई मैं भगत जी हूँ या फिर ये बात वो बात, मन से कुछ और होते हैं, ये थोड़ी सी बात हो जाती है।
हाँ, वैसे तो माला फेर रहे हैं और दूसरे के बारे में गलत सोच रहे हैं। ऐसे ही कुछ स्त्री जाति होती हैं, लेडीज होती हैं, घर से आती हैं कि भक्ति के लिए जा रही हैं, लेकिन वो इधर उधर की बातें करती हैं, ये उनकी भक्ति नहीं है। भक्ति टाइम पर भक्ति ही करनी चाहिए, मनोरंजन टाइम पर मनोरंजन करना चाहिए। तो उस समय हमें सिर्फ ईश्वर की आस्था में मन लगाना चाहिए, ईश्वर से जुड़ाव होना चाहिए कि आंखें बंद करके या वैसे भी सिर्फ हमें भगवान की ही मूर्ति हमारे सामने आनी चाहिए, अन्यथा किसी प्रकार का कोई रोग द्वेष बुराई करना वैसे ही महापाप है गुरुजी।
लाओ,
अगर मैं किसी की बुराई करता हूँ तो मुंह पे कह दूँ आपके, अगर मुझे आप में कोई बुराई दिखती है तो मैं आपके मुंह पे कह दूँगी गुरुजी आप में ये कमी है, तो बुराई नहीं है।
सही बात, सही बात है,
अगर आपके जाने के बाद मैं, हाँ, पर निंदा करना महापाप है।
पर निंदा, सही बात। लाओ जी।
अगला प्रश्न आपसे ये है अजीत मास्टर जी, कुछ लोग भंडारा करते हैं, आपने देखा भी होगा, उससे कितना पुण्य मिलता है उन लोगों को, इसके विषय में बताएं।
भंडारा करते हैं जी, वे भंडारे को नाम होता है, वे करते डंगवारा।
कैसे?
वो अपने चहेते जो उनके चा, चाल चलने वाले लोग हैं उन्हें बुलाते हैं और उनकी खातिरदारी करते हैं।
ज़्यादातर।
ज़्यादातर मोस्टली ये होता है। नाम होता है भंडारे का। अगर कोई गरीब आदमी, गरीब बच्चा आ जाता था उसे कहते हैं परे रह दूर, यहाँ आ मत जाइयो भाई, बिना नहाए धोए बच्चे हैं गरीब आदमियों के, तो उन्हें उनके लिए खाना नहीं है।
हम्म।
और वास्तव में जो भंडारा होता है गरीब व्यक्तियों के लिए, उनके लिए ही होता है, भूखे लोगों के लिए ही भंडारा होता है कि किसी की आत्मा में, किसी के पेट में कोई अन्नदाना पड़े, ये है भक्ति।
वो उनके लिए ही होता है, भूखे लोगों के लिए।
लेकिन यहाँ कहते हैं कि मास्टर तो मेरी जान पहचान है तो मास्टर आना चाहिए, फलाने तो मेरी जानकार पहचान वो आना चाहिए। ये अगर इन्हें ऐसा ही डंगवारो करना हो तो भंडारे को नाम मत दो उसे, फिर उसे दो ब्याह भुतेरे जसुटन, शादी विवाह जन्मदिन अपने घर करो, ये भुतेरे फंक्शन है।
सही बात है।
जरूर ये भंडारे को नाम दे के फिर अपने उन चल चल बच जाए तो उन्हें बुला सकते हो, या फिर विशाल रूप दो भंडारे को
हम्म, सब आए जिसमें, सही बात है,
जिसमें सब आए। और नहीं तो असलियत में भंडारा वो भंडारा होता है जो गरीबों के लिए होता है। ये नहीं है कि मैं अपने चहेते ने बुला लूँ और भंडारों ने जमा दूँ और कह भंडारा है गो, नाम भंडारा उसका नहीं, वास्तव में वो डंगवारा है।
सही बात है,
डंगवारा करना तो अपने घर कीजिए, जसोटन में शादी विवाह में फंक्शन होते सारे फंक्शन है आपके, उन फंक्शन में कर सकते हो। भंडारा नहीं मानता मैं उसे, मैं भंडारा मानता हूँ उसे जो सच्ची आत्मा से किया जाता है और गरीब लोगों का भोजन दिया जाता है जिसमें, वो होता है भंडारा।
सही बात है। बहुत ही अच्छी बात है साथियों। और मास्टर जी अगला प्रश्न ये है कि कुछ लोग दान देते हैं तो नाम करते हैं, कोई भी सामान दे दिया उस पर नाम लिख दिया, या फिर आपने देखा होगा लॉकडाउन में हाँ, किसी ने एक किलो अगर आटा किसी को दिया तो उसकी सेल्फी ले ली, है ना। एक किला देते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं, एक दो किला देते हैं इकट्ठे होकर। इस तरह के जो कृत्य होते हैं समाज के अंदर, उसके विषय में क्या कहना चाहोगे?
मैंने अभी फिर बताया कि वो अपने सिर्फ नाम के लिए पछे कि अगर मैं दान देता हूँ, अपना नाम लिखाता हूँ तो याद याद कई सालों तक मेरा नाम रहेगा, मेरे बच्चे का नाम आएगा, मेरा नाम आएगा, नाम के लिए पथरी है। वास्तव में ही गुप्त दान महादान है। अगर मैं दस रुपये भी देता हूँ और गुप्त रखता हूँ वो वास्तव में दान है। अगर मैं नाम के लिए करोड़ों रुपए भी खर्च करता हूँ तो वो दान नहीं है।
सही बात।
लॉकडाउन में ठीक है, मैं उनकी वो मानता हूँ कि उन्होंने गरीब व्यक्तियों की सेवा की, लेकिन एक किलो चून और एक केला और देने वाले पचास फोटो खिंचवाएंगे, सेल्फी लेंगे।
हम्म,
भाई उस गरीब से पूछ कर देखो उसके दिल पर क्या बीत रही है, वो किस हालत में ले रहा है।
उसके दिल पे क्या बीता है,
उसकी भी कोई मजबूरी है जो ले रहा है।
लेना भी मजबूरी, लेना भी मजबूरी और बदनामी भी हो जाती है।
हाँ, वो नाम कर रहे हैं उसकी बदनामी कर रहे हैं देने वाले की, जिसे वो कुछ दे रहे हैं उसकी बदनामी हो रही है और अपना नाम कर रहे हैं, बोले हम दान दे रहे हैं। भाई दान दे रहे ठीक है, बड़े बड़े सुनहरे अक्षरों में नाम लिखवाते हैं, बोले फलाने आदमी ने पंखा दिया, फलाने आदमी ने कूलर दिया, फलाने आदमी ने ये चीज़ दी, ठीक है मान ली बात, दान दे रही है। अगर उसे गुप्त भी तो रख सकते हैं।
बढ़िया काम है। हम्म,
मैं उसे ही दान मानता हूँ जो गुप्त दिया जाता है। इक्यावन सौ रुपया फलाने के, पाँच सौ रुपया फलाने के, नाम तो जाने जाएंगे क्या?
सही बात,
गुप्त दान दीजिए जिसमें भगवान को पता हो। किसी को अनायास धन प्राप्त होना गुप्त दान की निशानी है। अगर आपने कहीं पर गुप्त दान दिया है तो उसका आपको कई गुना होके मिलेगा।
सही बात, बहुत अच्छी बात है। साथियों, हम दान देते हैं और उसका नाम करते हैं तो उस गरीब से पूछिए उसके ऊपर क्या बीतती है, क्योंकि वो उसकी मजबूरी होती है वो एक किलो आटा लेना और थोड़ा बहुत जो भी आप देते हो वो लेना, लेकिन उसकी बेइज्जती कर दी जाती है, सेल्फी लेकर दुनिया के सामने प्रस्तुत कर दिया जाता है, देखो भाई ये गरीब है और हमने इसकी मदद की है, एक किलो आटा दिया है और इस एक किलो आटे में इसने फ़ोटो खिंचवाया है।
लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा ऐसा ही हुआ है गुरु जी।
ज़्यादातर ऐसा हुआ है लॉकडाउन में।
हाँ जी।
तो ये बहुत एक विचारणीय बात है, यानी कि विचार करने योग्य बात है, बहुत ही गलत है। इस तरह से करना बिल्कुल ही जायज़ नहीं है। बहुत सारी मुसीबत आती है, समाज के ऊपर भी आती हैं, लोगों के ऊपर भी आती हैं, लेकिन इस तरह से जलील कर कर, ठीक है आप मदद कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जलील तो मत करिए, तो ये बहुत ही गलत बात है। दान करना है तो गुप्त दान करिए, नहीं तो करिए मत, किसी दूसरे को जलील क्यों करते हो। अगला प्रश्न है आपसे अजीत मास्टर जी, क्या हवन करना सही है? क्या उससे कोई फ़ायदा होता है? क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि भाई हवन करने से क्या फ़ायदा होता है, वेस्टेज जाता है इसमें, हाँ, घी को वेस्ट क्यों डालें, घी को अग्नि में क्यों जलाएं, इससे तो अच्छा घी को गरीबों में दान दे दें, ठीक है, इस तरह से कहते हैं लोग।
पहले तो मैं बता दूं कि हवन करना सही है या गलत।
हम्म,
हवन करना बहुत ही शुद्ध है, एक तरीके की धार्मिक अनुष्ठान में लिया जाता है।
हम्म, हम्म,
इसे साइड में रख दीजिए थोड़ी देर के लिए।
हम्म,
हवन करने से जो उसमें सामग्री होती है, जो उसमें घी होता है, उससे वातावरण शुद्ध होता है। ऑक्सीजन जो हमारा है, जिससे हम सांस लेते हैं, उसमें वातावरण में शुद्धता आती है। मक्खी मच्छर अनेक प्रकार के कीट जो हाँ, वातावरण शुद्ध कर देता है, मतलब कोई प्रकार किसी प्रकार की बीमारी नहीं फैलती।
हाँ, वातावरण को शुद्ध करता है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं भाई घी को वेस्ट कर रहे हो आप, तो उसके बारे में बताओ।
गुरुजी ठीक है जी, गुरु, घी को वेस्ट कर रहे हैं,
हम्म,
वो घी जब ही वेस्ट होता है जब हम करते हैं कुछ काम, जब हम अपने धार्मिक अनुष्ठान की ओर तरफ जाते हैं जब भी होते हैं, लाखों करोड़ों रुपए की दारू बच जाती है एक दिन में।
हम्म,
किसी ने कहा कि बोतल कितने की आ रही है, तब गरीबों को याद नहीं आती।
तब गरीबों की आप,
जब हम कुछ काम करते हैं, ऐसे ही होली पे, ऐसे ही होली पे हम अगर रंग या पानी फैलाते हैं तो कहते हैं कि पानी के वेस्ट मत करो।
हम्म, जैसे भोले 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 शंकर पे,
दिवाली पटाखे चलाते हैं तो प्रदूषण होता है। जब कहाँ जाते हैं वे प्रदूषण वाले और वे हाँ गरीब लोगों की तरफ सोचने वाले, तो दारू मिल, मिल जाती है, एक बोतल हज़ार रुपये की आ रही है
गरीब लोग, गरीब लोगों के सोचने वाले। हम्म।
और कई गुना टैक्स है उस पर, और फिर भी हाँ फिर भी उसे हानिकारक है।
और उससे कौन सी सेहत बन रही है?
बच्चों को खाने के लिए भोजन नहीं मिलता है घर, लेकिन पीवे को दारू।
हम्म। सही बात है।
बड़े बड़े इलेक्शन में भी करोड़ों रुपया खर्च कर जाते दारू में,
जब गरीबों की याद नहीं आती,
जब गरीबों की याद नहीं आती, गरीबों की याद आती है जब जब आज होली आई पटाखे क्यों चलाए, दिवाली आई, हाँ नए नए साल पटाखे चलाए जाते, जब जब नहीं होता, ये जब ही होता है जब किसान पराली फूकता है, हमारी होली आती है, दिवाली आती है, जब हमारे धार्मिक जो पवित्र त्यौहार हैं उन पर ही ये ज्ञानी आते हैं, कहाँ कहाँ से वैसे छुपे होते हैं ये।
नए साल पर पटाखे चलाए जाते हैं तब प्रदूषण नहीं होता। सही बात। हम्म।
उसमें जैसे बड़े संत महात्मा के बाद गुफा में निकल गए और जब आएंगे लास्ट में, जब ज्ञान दे मैं
हम्म। सही बात है,
मानता हूँ वेस्टेज है, लेकिन ये दारू पीना कहाँ का वो खरगी पल बह रहे हैं बातें, पहलवान है रहे हैं दारू पीने से बच्चों के लिए।
सही बात। महल पहलवान हो रहे हैं, कोई नहीं, उसको वैसे उसको दो गरीबों को,
हाँ उस पैसे को दो गरीबों को, मैं मानता हूँ जो हाँ
ये तो प्रदूषण होने से बचाता है, वातावरण को साफ करता है।
हाँ हवन तो वातावरण को शुद्ध करता है जी, और मैं भी करता हूँ,
हम्म। सही बात। आप करते हो हवन?
बिल्कुल करता हूँ जी।
चलो बहुत अच्छी बात है, आप भी करते हो।
हाँ जैसे मुझे बन जाता है।
तो साथियों, आज हमने यहाँ पे चर्चा की थी जो भी हमसे हो पाया अपने विवेक से, और हमें उम्मीद है आपको कुछ तथ्यों के बारे में जानकारी मिली होगी। और हम प्रयास यही करते हैं कि समाज की बुराइयों को लेकर आपके सामने आएँ और उनके ऊपर प्रहार किया जाए, क्योंकि बुराइयां बुराइयां होती हैं। जितना हो सके समाज की बुराइयां समाज के अंदर से ख़त्म हो जाएं तो ये समाज रहने योग्य बन सकता है। और अगर बुराइयों को लेकर हम साथ चलते रहे तो समाज ना तो रहने योग्य है और ना ही आगे हो पाएगा। तो बुराइयों को, कुरीतियों को समाज से मिटाना होगा, अपने आप को आगे बढ़ाना होगा और सही, एक सही दिशा में हमको प्रयास करना होगा। यही हमारा प्रयास है और हम उम्मीद करते हैं आप भी हमारा साथ इसी तरह से देते रहेंगे।
और हमें पढ़ी लिखी जनता है, समाज है और शिक्षित समाज है, अंधविश्वास की ओर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना चाहिए। पहले मन से, विवेक से, ज्ञान से हमें सोचना चाहिए, समझना चाहिए, तोलना चाहिए बात को, फिर बोलना चाहिए। पहले तोलो फिर बोलो। हम खुद इतने जानते हैं कि कौन सा अच्छा काम है, कौन सा बुरा काम है, ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये हमारे धर्म के प्रति कितना लगाव रखता है, कितना नहीं रखता है। तो ये हमें छोटी छोटी शक्तिमान वाली बात है, छोटी छोटी मगर मोटी मोटी बात है। इन बातों पर हमें ध्यान देना चाहिए, तब हमें विचार विमर्श करना चाहिए। और हमें अगर हमारी कोई भी त्रुटि हो कोई हमसे गलती हुई या कोई कैसी भी आपको कुछ कहना है या बोलना है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कह सकते हैं।
बहुत ही अच्छी बात। तो साथियों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और नेक्स्ट वीडियो हम बहुत जल्दी फिर से लेकर आएंगे आपके समक्ष किसी नए मुद्दे पर और नए तथ्यों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, जय श्री लाल दास बाबा की।
जय लाल दास जय लाल।